हेलो ट्रेंट्स मैं विनोत सर आज आप लोगों को फिर क्लास 10th संस्क्रित NCRT से मोस्ट इंपोर्टेंड अब्जेक्टिव बता रहे हैं वह चेप्टर है अलस कथा जो की बार बार एक्जाम में पूछा जाता है अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ब वीडियो लेकर आते हैं आप लोगों को पता है कि 60% अब्जेक्टिव पूछा जाता है मतलब एक सो में 60 नमर का अब्जेक्टिव इसलिए आप इसका तैयारी बढ़िहां से करें ताकि आप एक्जाम में सही-सही उत्तर दे पाएं तो आज का जो पहला प्रश्न है कि अलस कथा पाठ कुता संकिलिता इसका मतलब है क्वेशन का अलस कथा पाठ कहां से लिया गया है तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ओप्शन बी पुरुष परिच्छा पुरुष परिच्छा नाम से गरंत से रिया गया है नेक्स्ट अलस कथा पाठा से लेखक कर यहां कहा रहा है कि अलास कथा पार्ट के लेखा कौन है तो इस प्रश्ण का सही उत्तर है option B विद्यापती next मिथला या मंत्री को मतलब प्रश्ण का राय कि मिथला के मंत्री कौन थे इस प्रश्ण का सही उत्तर है option C विरेश्ष्वर next मैथली कभी को आसित मतलब मैθिल कभी कौन थे तिस प्रश्ण का सहीऊतर है option C. विध्यापती next पारुनिका बिना के साम गती नास्ती यहां जो प्रश्ण कर आए कि द्यालों के बिना किसकी गती इस लोग में नहीं है तिस प्रश्ण का सहीऊतर है option C. आलसाना मतलब आलस्यों की next विद्यापती लोगपिरिये डैस कभी आसित रिक तस्थान में पूर्थी करेत यहां रिक तस्थान में होगा मैथली कभी विद्यापती लोगपिरिये मैथली कभी आसित नितिकारा आलस डैस मनते रिक तस्थानों की पूर्तिकरेत यहां रिक तस्थान में होगा option a repo यहां जो कर आइसका मतलब है नितिकारों ने आलस को सत्रूबत माना है नेक्स्थ आसित मितलायाम डैस नाम मंत्री यहां प्रश्ण कर आया कि मितला के में विरेश्वर नाम का मंत्री था तो यहां रिक तस्थान में जो भड़ा जाएगा option c विरेश्वर हो next कत्रेव कती पुरुषा सुपता यहां कोस्थन का रहा है वहां कितने पुरुष बच गये थे मतलब आग लगने के बाद घर में तो चत्वारों option a सही है next यम कथा कस्मात गरंतात उद्रिता अस्ती मतलब यह कहानी किस गरंत से लिया गया है मतलब आलस कथा तो इस पुरुष उत्तर है option b पुरुष परिच्छात next अस्याम कथायाम कस महत्मम वर्नितम अस्ती question कर आए इस कहानी में किसे महत्मम है इस प्रेच्छनका सही उत्तर है interface c मानव गुन नाम option c मानव के गुन का मनुस्त के गुन का next नितिकार आलस को क्या मानते हैं गार्णर ओप्षन B fiance शत्रू next अपनी भूख मिटाने के लिए कौन कुछ भी नहीं करता इस प्रेशन का सही उत्तर है option भी आलसी विरेश्च्वर कौन था इस प्रेशन का सही उत्तर है option भी मितला के मंत्री अलस कथा में आग क्यों लगाई गई तीस प्रेशन का सही उत्तर है option B आलसियों की परिक्षा करने के लिए next अलस कथा में आग लगने के बाद कितने लोग नहीं भागे तीस प्रेशन का सही उत्तर है option B 4 वो 4 जो आलसी था next इस्तिति सोकर मुला ही डैस के नधावंती जनतव या युक्ति किस पाट से पाट की एत इस प्रेशन का सही उत्तर है option A अलस कथा पाट जो है इसी का है next भर में लगी आग को देखकर कौन पलायन हो गए इस प्रेशन का सही उत्तर है option B धूर्त लोग घर में जब आख लगा तो धूर्त लोग सब भाग गया बाकी से पालसी बचा था next चारो आलसियों को कैसे बहार निकाला गया तो चारो आलसियों को केश पकर कर बहार निकाला था option C next बनावेटी आलस दिखा कर कौन भोजन गरन करते थे इस प्रेशन का सही उत्तर है option C धूर्त next विरेश्वरास विरेश्वरास स्वभाव की द्रिश आसित question है विरेश्वर का स्वभाव कैसा था इस प्रेशन का सही उत्तर है option B और C मतलब की दानसील और कारूनिका दयालू next अतो गिरी नगलम गिरी लगनम प्रविर्द द्रंग अगनी द्रिश्टवा डैस सर्वे पलाईता यहां question का घर में आग लगने के बाद सभी धूर्त भाग गयत यहां option इसका A सही है धूर्ता तो students आज के लिए बस इतना ही next part का वीडियो देखने के लिए in-screen अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करें उन्यान smart class का सभी objective हमारे चैनल पर है दिया है आप उहां जाकर किलिक करकर पढ़ें तो आज के लिए बस इतना ही धन्वाद आप